हेलो बच्चों, पूरे हुए सपने पाठ में हमने दीपिका के बारे में पढ़ा। इस वीडियो में हम एक लोकल न्यूज़ चैनल के पत्रकार द्वारा दीपिका का इंटरव्यू देखेंगे और पत्रकार को दीपिका से बातचीत करते हुए सुनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
झारखंड के लिए नया नाम नहीं है, तीरंदाजी के लिए खासे जाने जाते हैं और देश के के साथ साथ रांची का भी नाम रोशन किया है। इस समय हम इनके घर में आए हुए हैं और इन्हीं से बात कर रहे हैं कि अब तक का इनका सफ़र कैसा रहा। दीपिका जी, लोकल खबर में आपका स्वागत है। आप अपने बारे में बताएंगे और तीरंदाजी का जो आपका शुरुआती सफ़र जो था, कैसे शुरुआत हुआ?
Uh, मैंने 2007 में शुरुआत किया था आर्चरी एंड उस वक्त मुझे आर्चरी के बारे में कुछ पता नहीं था।
हम्म।
uh, अर्जुन मुंडा की वाइफ मीरा मुंडा वो एकेडमी चलाती थी सरायकेला खरसावां में, तो वहाँ पे हम मेरा सिलेक्शन हुआ था।
हम्म।
तो इतना ख़ास नहीं था शुरुआत क्योंकि मुझे आर्चरी के बारे में कुछ पता नहीं था और मैंने बो कभी देखा नहीं था।
हम्म, हम्म।
सो ठीक ठाक सा शुरुआत हुआ। उसके बाद एक साल के बाद फिर मेरी गाड़ी चल पड़ी तेज़ी से।
हम्म।
एंड then 2008 में मैं टाटा आर्चरी एकेडमी में मेरा सिलेक्शन हुआ एंड then फिर मैंने वहाँ से परफॉर्मेंस करना शुरू किया।
आप किस तरह का मेहनत करती थी, कितना समय देती थी और किस तरह की कड़ी मेहनत लोगों को कर, करने की ज़रूरत है जो शुरुआत कर रहे हैं?
जो शुरुआत कर रहे हैं उनको तो बहुत ज़्यादा अपने आप को पुश करना पड़ेगा, क्योंकि क्या होता है स्टार्टिंग में बच्चे होते हैं, बच्चों का मन बहुत बहलता है, इधर उधर जाता है, तो वो डेडिकेशन नहीं दिखा पाते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन कुछ समय बात करने, कुछ समय जाने के बाद बच्चों को समझ में आता है कि हाँ ये मुझे अब कंटिन्यू करना है और इसमें मुझे ध्यान देना।
हम्म।
सो इस बच्चों को थोड़ा और डेडिकेशन और मेहनत की ज़रूरत पड़ेगी।
हम्म।
और मैं दिन में आठ घंटा प्रैक्टिस करती थी, उसमें फ़िज़िकल योगा सब कुछ ऐड होता था।
हम्म।
सो, इतना पूरा दिन हम लोग प्रैक्टिस करते थे एक्सेप्ट संडे।
हम्म।
तो ये था हमारा, मतलब ये हमारा रोज़ का शेड्यूल चलता था, दिन भर आठ आठ घंटा साढ़े आठ घंटा प्रैक्टिस करना ही है।
हम्म। आपको क्या लगता है कि जो बच्चों को जो इस तरह का प्रैक्टिस करते हैं उनके लिए क्या-क्या दिक्कतें आती हैं? आजकल तो बहुत सारा चीज़ है, मोबाइल है, सोशल मीडिया है, जिसमें बच्चे ज़्यादा इंगेज रहते हैं, तो ये सब क्या मददगार हो सकता है या फिर ये सबसे दूर रहना चाहिए?
देखिए, ये टेक्नोलॉजी का ज़माना है और मैं इतना ही कहूँगी कि जितना आपको ज़रूरत है उतना आप यूज़ कीजिए, नेसेसरी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म।
सोशल मीडिया अच्छी चीज़ है बट एक एक वक्त के लिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो स्पोर्ट्स पर्सन है या जो स्टूडेंट है, स्पोर्ट्स पर्सन अपने गेम के साथ ही ज़्यादा टाइम स्पेंड करे तो उनके लिए बहुत अच्छा होगा, क्योंकि अपने गेम को आप जितना करीब से जान सकोगे आप उतना ही अपने गेम में अचीव कर पाओगे, उतना ही आप उससे सीख पाओगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो सोशल मीडिया भी अच्छी चीज़ है बट कुछ टाइम के लिए, बट मैं कहूँगी कि पूरा टाइम जो बाकी टाइम है वो अपने साथ, अपनी फैमिली के साथ और अपने जो भी आप अपना काम करते हैं, जिस भी फ़ील्ड में आप, उसमें ज़्यादा टाइम स्पेंड करें।
हम्म। आप किस किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हैं और कैसे मैनेज करते हैं उसको?
<laughs> मैं सोशल मीडिया पे आ, नहीं हूँ। मैंने मेरे को शायद एक महीने ही हुए हैं लॉकडाउन में।
हम्म।
आ, मैंने खोला है। मेरा पहले से था बट मैं यूज़ नहीं करती थी।
हम्म।
यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि मुझे पहले से ही अच्छा नहीं लगता। कभी कभी हफ़्ते में एक बार खोल लिया करती हूँ।
हाँ।
That's it क्योंकि सोशल मीडिया से मैं थोड़ा दूर रहती हूँ अपने गेम और अपनी फैमिली के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रही हूँ।
इसीलिए आप सक्सेस भी हैं।
<laughs> नहीं वैसा नहीं है क्योंकि जब मैंने शुरुआत किया था तो हम बच्चे लोग बच्चों बच्चों के साथ ही खेलते थे। उस वक्त इतने फ़ोन में इतना इंटरेस्टेड नहीं था गेम वगैरह सब इतने फ़ोन में आया भी होगा लेकिन हमारे पास नहीं होते थे उतना फ़ोन ख़रीदने का।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम बच्चों के साथ खेलते थे जो हमारे फ्रेंड्स रहते थे लेकिन अभी बच्चों को शुरुआत से ही फ़ोन मिल जाती है तो उसमें ज़्यादा टाइम बिज़ी हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। मतलब जो फ़िज़िकल मूवमेंट एक्सरसाइज जो होता है वो सब बिल्कुल बंद हो जाता है कि नहीं?
हाँ वो सब अभी बच्चों का थोड़ा छूट गया है अभी पढ़ाई लोड भी बच्चों के पास ज़्यादा हो गया है तो <laughs> शायद ये भी एक रीज़न हो सकता है।
हाँ। अच्छा जब आप ये सब आप काम नहीं करते हैं सिर्फ गेम पे ध्यान देते हैं पर तो आप खाली समय में मन बहलाने के लिए क्या करते हैं?
खाली समय में मूवी देखती हूँ टीवी देखती हूँ कभी कभी हम लोग घूमने के लिए निकल जाते हैं फ्रेंड्स के साथ या फिर कभी अकेले निकल जाते हैं सो ये सब चीज़ें हैं जो करते हैं।
हाँ। हम्म। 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 अच्छा अ, आने वाले समय में अभी आपका तो स्पोर्ट्स चल ही रहा है लेकिन फ्यूचर में आप क्या देखते हैं क्या होगा आपका? क्या, क्या प्लान किया है?
<laughs> मेरा क्या होगा?
एक टारगेट क्या है आप जो जो करती हैं उसका?
देखिए हम अभी अभी तो हम गेम खेलने के बारे में ही सोच रहे हैं क्योंकि ओलंपिक मेडल अभी हमें जीतना बाकी है।
नेक्स्ट टारगेट क्या होगा?
सो अभी हम पूरा फोकस अपने गेम पे ही लगाए हैं तो और खेलेंगे आठ नौ साल उसके बाद देखेंगे क्या कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। अ, मतलब क्या अभी तक तो आप गोल्डन गर्ल भी हैं कई सारे गो, गोल्ड मेडल और सिल्वर ये सब जीती हैं तो अ, किस ऊंचाई पर आपका जाना चाहते हैं?
ऑब्वियसली ओलंपिक मेडल बचा हुआ है तो वो मैं जीतना चाहूँगी।
हाँ।
तो ओलंपिक मेडल जीत जूँ जीत जाऊँ उसके लिए हम बहुत मेहनत भी कर रहे हैं और बहुत फोकस भी कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
एंड या पहला टारगेट वो है उसके बाद हम फ्यूचर के बारे में सोचेंगे।
अच्छा। और ये दीपिका जी हैं जो इनसे हर तरह की जो सवाल हैं जो आप लोगों को जो आने वाले भविष्य हैं आर्चरी के जो इसकी तैयारी करते हैं या फिर इनके जो फ़ैन फॉलोइंग है उन लोगों के लिए जानना बेहद ज़रूरी था।
आशा है बच्चों आपको यह साक्षात्कार पसंद आया होगा। आप दीपिका की बातों से जरूर प्रेरित हुए होंगे। तो इस पाठ में इतना ही। धन्यवाद।